नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी 28 chest blouse cutting and stitching. तो देखिए 28 चेस्ट का ब्लाउज आपके कहने पे बता रही हूँ मैं। तो 28 चेस्ट का ब्लाउज आपको कैसे बनाना है, तो यहाँ पे तो ये देखिए बॉर्डर वाला कपड़ा है, तो हम इसको दो तरीके से बना सकते हैं। अगर आपका बॉर्डर वाला कपड़ा नहीं है तो आप इस तरीके से एक काम कीजिए कि आपकी जो चेस्ट है वो 28 है, तो पूरा जो चेस्ट है वो मैं यहाँ पे देखिए 28 है, तो 28 का जब आप यहाँ पे आधा लेंगे तो यहाँ पे 14 इंच आएगा इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पे गुंजाइश लेनी है, 3 इंच की गुंजाइश भी ले सकते हैं आप, 4 इंच की भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है, जितनी भी चाहे आप गुंजाइश ले लें। उसके बाद आप यहाँ पे कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद आपको एक पल्लर छोटा रखना है, एक बड़ा। तो छोटा हमें इसलिए रखना है कि जो पीछे का पल्लर है वो हमें छोटा रखना है, आगे का पल्लर बड़ा हमें इसलिए रखना है क्योंकि इसमें कटिंग होती है तीरे की और प्लेटें डलती हैं, तो इसमें हमें एक बड़ा रखना है पल्लर ध्यान से आगे का। इस तरीके से आप ऐसे करके ऐसे करके कटिंग करेंगे और फिर इस तरीके से आपको रखना है शोल्डर, पहले शोल्डर फिर आरोमल। तो ये देखिए यहाँ पे बॉर्डर वाला कपड़ा है, तो हम इसको पहले बॉर्डर वाले का जो पल्लर होता है वो पहले पीछे का निकलता है, उसके बाद आगे का निकलता है, बॉर्डर वाला कपड़ा है। लेकिन आप एक सिंपल कपड़े पे बना रहे हैं तो आपको इस तरीके से लेना। देखिए इस तरीके से मैंने आपको बता दिया। अब ये बॉर्डर वाला कपड़ा है तो मैं आपको इसके ऊपर आरोमल और शोल्डर बता दे रही हूँ किस तरीके से आपको आरोमल और शोल्डर लेनी है। या आपका डिजाइन का कपड़ा है तो भी आपको ऐसे ही निकालना पड़ेगा, पहले पीछे का फिर आगे का। तो देखिए सबसे पहले तो हम अपनी लंबाई लेंगे। हमारे ब्लाउज की लंबाई है 13 इंच, तो हम 1 इंच बढ़ा के लेंगे क्योंकि 1 इंच हमारा सिलाई में जाएगा। इस तरीके से पहले हमें ये लंबाई लेनी है। आपकी लंबाई चाहे कितनी भी हो उतना आपको लेना है। अब देखिए शोल्डर, शोल्डर हम यहाँ पे 5.5 इंच के लेंगे क्योंकि हम इसका नॉर्मल गला बनाएंगे, ना तो बड़ा बनाएंगे ना छोटा। अगर आप एकदम बड़ा बनाएंगे तो 8 इंच का बनाएंगे, तो हम यहाँ पे 5.5 इंच का 5 इंच ले लेंगे। इतना फर्क रखना है आपको। अब देखिए आरोमल, आरोमल हम यहाँ पे 5.5 इंच के लेंगे 28 चेस्ट के लिए। अब हमारी जैसे पीछे का पल्ला 14 इंच का है तो 14 का आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारा 7 इंच। ये हो गया हमारा फिटिंग का निशान 7 इंच। अब हमें इसमें गुंजाइश लेनी है तो सबसे पहले देखिए हमें यहाँ पे आरोमल पे इस तरीके से गोलाई का निशान लगाना है। उसके बाद देखिए हमें गुंजाइश लेनी है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे 2 इंच भी गुंजाइश ले सकते हैं, 3 इंच भी गुंजाइश ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि आपका कपड़ा हैवी है, फिर बाद में आप उसको ढीला भी कर सकते हैं तो ज़्यादा गुंजाइश लें। और फिर यहाँ पे देखिए हमें गले की चौड़ाई लेनी है 2 इंच। गले की लंबाई जैसे मैंने आपको बताया 8 इंच भी ले सकते हैं, 7 इंच भी ले सकते हैं, 6 इंच भी ले सकते हैं। शोल्डर आपको 5.5 इंच लेना है। अगर आप ज़्यादा डीप रख रही हैं पीछे का तो 5 इंच ले लें, इतना फ़र्क रखना है। अब इस तरीके से हमें गोलाई में कटिंग करना है।
इसको आप तीस इंच का भी बना सकते हैं इसी तरीके से। देखिए यहाँ पे शोल्डर आर्महोल यही रहेंगे, बस आपको चेस्ट में कम ज़्यादा करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे गुंजाइश ली है ना, तो उसके हिसाब से आप तीस इंच का भी बना सकते हैं इसको, क्योंकि देखिए सात इंच आएगा तब तो हमारा पीछे का चौदह इंच का हो जाएगा, तो अट्ठाईस चेस्ट तैयार है। अगर हम यहाँ पे साढ़े सात इंच कर रहे हैं, थोड़ा सा बढ़ा रहे हैं, तो वो तीस इंच का हो जाएगा। इस तरीके से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए पीछे की प्लेट हमें इस तरीके से निशान लगानी है शोल्डर से, तो ये पीछे की प्लेट आ जाएगी। इसकी लंबाई हमें ज़्यादा नहीं रखनी है, चार या पाँच इंच की लंबाई रखनी है। अब इसको हमें ऐसे रखना है इस तरीके से। और देखिए कुछ लोग गलतियां करते हैं, पीछे का बड़ा गला बना लेते हैं, फिर छोटा कैसे करें। तो जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे शोल्डर से आप छोटा कर सकते हैं। तो अभी जो मैंने वीडियो बताई थी वो आप ज़रूर देखें, मैंने आपके सारे सवालों के जवाब बताए हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके बराबर हमने निशान लगा लिया, पीछे के बराबर ही हमें कटिंग करना है, बस हमें इसमें एक इंच बढ़ाना है। अब जैसे हम तुरपाई वाला बना रहे हैं तो दो इंच बढ़ा लेंगे, दो इंच पे कटिंग करेंगे, क्योंकि अगर आगे का पल्ला थोड़ा बड़ा होगा तो उसको हम छोटा कर सकते हैं, छोटा हो जाएगा तो उसको पट्टी लगा के बराबर कर सकते हैं। लेकिन इसे बड़ा ज़रूर रखना है हमें, एक इंच, डेढ़ इंच या दो इंच बड़ा रखना है। और स्टिचिंग देखिए ऊपर आप आई बटन पर क्लिक करके देख लें, सारे ब्लाउज की सेम होती है, बस हमें चेस्ट के हिसाब से जो हम प्लेट डालते हैं तो वो हमें थोड़ी कम ज़्यादा करनी पड़ती है। स्टिचिंग का वीडियो मैंने अभी बताया हैवी चेस्ट का ब्लाउज कैसे बनाएं, कम चेस्ट का ब्लाउज कैसे बनाएं, उस वीडियो को आप जरूर देखें। ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देखें जरूर उसको। और देखिए वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। अब देखिए यहाँ पे आरूमल का भी कटिंग हम इसी के बराबर करेंगे। अब देखिए पीछे और आगे के दोनों पल्लर हमारे चेस्ट में बराबर है, आरूमल भी बराबर है, लंबाई बस हमारी ज्यादा है आगे वाले की। अब हमें क्या करना है, आगे की साइड हमें यहाँ पे चाहे आप कितनी भी चेस्ट का ब्लाउज बनाएं, इस बात का ध्यान रखना है आपको आधा इंच यहाँ पे कटिंग करना है आगे का जो पल्लर है इस तरीके से। उसके बाद गले की चौड़ाई लेंगे दो इंच, गले की लंबाई लेंगे छः इंच, अगर आप चाहें तो पाँच इंच भी रख सकते हैं, मैं यहाँ पे छः इंच रख रही हूँ। और इसको गोलाई में कटिंग। अब यहाँ पे तीरे का निशान लगाना है हमें बारह इंच पे, क्योंकि अट्ठाईस चेस्ट का ब्लाउज है तो हम यहाँ पे बारह इंच पे लगाएंगे। और एक इंच ऊपर की साइड लेना है हमें, इसको देखिए कम करते हुए ऐसे लेके जाना है। अब टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे नौ इंच पे।
अब जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो हमारा फिटिंग का कपड़ा है सात इंच, लेकिन हम इसमें साढ़े सात इंच निकालेंगे क्योंकि इसमें हुक वाली और काज वाली पट्टी में आधा इंच हमारा जाएगा। क्योंकि चेस्ट हमारी कम है ना, तो इसमें हमें लेना पड़ेगा आधा इंच ज़्यादा। वैसे आप हर साइज के ब्लाउज में, में भी ले सकते हैं, लेकिन आपको मैं ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं बताती हूँ क्योंकि आप लोग नए होते हैं, फिर ये एक बात आप ध्यान में रखेंगे तो आप चाहें तो हर साइज में भी ले सकते हैं। अब देखिए साढ़े सात इंच का इस तरीके से आधा करेंगे हम ऐसे, तो यहाँ पे इंची टेप को ऐसे रखेंगे और ये आ जाएगी हमारी नीचे की प्लेट इस तरीके से। दो इंच की दूरी रखनी है हमें प्लेटों में। अब अट्ठाईस चेस्ट का है तो इसमें हम ज़्यादा हैवी प्लेट नहीं डालेंगे, कम कम डालेंगे, चौड़ाई इसकी कम कम लेंगे। यहाँ पे आधा इंच से भी कम लेना है, यहाँ पे एक इंच, यहाँ पे आधा इंच से भी कम, और यहाँ पे देखिए इसी के बराबर एक प्लेट ये हो जाएगी। अब देखिए मैंने 12 इंच का निशान लगाया, लेकिन फिर भी आधा इंच नीचे की साइड यहाँ पे गोलाई में कटिंग किया है, क्योंकि ये तीरा मेरा ऊपर की साइड नहीं जाएगा। चेस्ट कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन तीरा हमारा बराबर आना चाहिए, ऊपर की साइड नहीं जाना चाहिए। अब ये हमारा गला है। अब देखिए मैंने यहाँ पे छः इंच का गला लिया है, आप पाँच इंच का भी ले सकते हैं, इसको बड़ा भी ले सकते हैं, छोटा भी ले सकते हैं, कटिंग यही रहेगी। अब ये आगे का हो गया। अब बाजू की कटिंग, बाजू की कटिंग देखिए आप छोटी बड़ी भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की चौड़ाई पंद्रह इंच की है, बाजू की लंबाई हम यहाँ पे चार इंच की बनाएंगे तो हम यहाँ पे पाँच इंच का कटिंग कर लेंगे। अब देखिए चौड़ाई कम है तो हमें इसमें जोड़ लगाना पड़ेगा, तो कपड़े को देखिए हमें इस तरीके से रखना है, इस तरीके से, क्योंकि हम गुंजाइश लेके चल रहे हैं ना, पूरे आरोमल पे आना चाहिए हमारा कपड़ा। तो ये नौ इंच है, इस तरीके से हमने इसको ऐसे किया तो नौ इंच हो रहा है। इसको ऐसे रखना है हमें इस तरीके से। अब देखिए कटिंग करेंगे तो हम यहाँ पे लेंगे तीन इंच और इसको देखिए ऐसे करके ऊपर की साइड लेके जाना है। यहाँ पे जुड़ा हुआ है। अब जोड़ते समय भी हमें ध्यान रखना है कि ये जो जोड़ है वो पीछे की साइड ही आनी चाहिए। बाजू को जब हम जोड़ेंगे तो ये पीछे की साइड हमारा जोड़ आ जाएगा और दिखाई भी नहीं देगा। और यहाँ पे बॉर्डर है ना, तो इसमें हमें पट्टी लगा के अंदर की साइड तुरपाई करनी है। आप सिलाई भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये अट्ठाईस चेस्ट का Blouse Cutting हो गया है। इसको आप तीस चेस्ट में भी बना सकते हैं। कटिंग इसी तरीके से होगी, सेम बिल्कुल ऐसे ही। इसको आप कम ज्यादा कर सकते हैं क्योंकि मैंने यहाँ पे गुंजाइश काफी ली है। देखिए कितनी गुंजाइश ली है मैंने यहाँ पे, यहाँ पे मैंने गुंजाइश ली है तीन इंच की। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज हमारे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिए। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।